Hello Friends, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल reet recipes में। तो आज हम बनाएंगे आलू गोभी और प्याज का mix paratha, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा और बहुत ही लजीज भी होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में लगा बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको सबसे पहले मिले। तो आलू गोभी और प्याज का mix paratha बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चार से पाँच आलू लिए हैं, जिनको बॉईल करके थोड़ा ठंडा कर लिया है। इससे पराठे का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। और ऐसे ही मैंने एक गोभी का फूल लिया है, जिसको मैंने ऐसे पीसेस में कट कर लिया है। और इस तरीके से मैंने एक प्याज लिया है, एक बड़ा प्याज, जिसको बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। तो हम आलूओं को मैश कर लेते हैं और गोभी को कद्दूकस कर लेते हैं। तो आलू मैश हो चुके हैं और अब हम गोभी को कद्दूकस करेंगे। तो इसको हाथों से कद्दूकस करने की या घिसने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसको ऐसे एक चॉपर में डालिए, ऐसे बड़े बड़े पीसेस कट करके, और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। तो ये देखिए, गोभी को मैंने बिल्कुल फाइन ग्राइंड कर लिया है और इसको मैंने अच्छे से निचोड़ भी लिया है। आप भी इसका पानी अच्छे से निकाल लें ताकि इसका जो पराठा बने वो इजीली बन सके। तो ऐसे हम गोभी को भी इसी प्लेट में निकाल देंगे। गोभी और आलू हमारे रेडी है और अब हम इसमें प्याज डालते हैं और इसमें अब हम डालेंगे एक हरी मिर्च, जिसको बिल्कुल बारीक चॉप करके रखा है मैंने। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना भी आप तीखा पसंद करते हैं। और इसके साथ ही बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक इंच अदरक के टुकड़े को बिल्कुल बारीक कट करके रखा है मैंने, वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और अब सबसे पहले हम इसमें डालेंगे Jeera Powder आधा छोटा चम्मच, Chaat Masala आधा छोटा चम्मच, आमचूर पाउडर आधा छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच, Dhaniya Powder आधा छोटा चम्मच, Kasuri Methi डाल रही हूँ मैं इसमें आधा छोटा चम्मच। और इसको और बढ़िया टेस्ट देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ Anardaana Powder, वन फोर टीस्पून अजवाइन। और अब हम एंड में इसमें डालेंगे नमक, वो आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें डाल सकते हैं। तो सारे मसाले हमने इसमें डाल लिए हैं और अब हम इन सबको अच्छे से mix कर देते हैं।
तो ऐसे हमारी ये स्टफिंग तैयार हो गई है। तो चलिए अब हम पराठे को बेल लेते हैं। तो ऐसे मैंने आटे से एक लोई ली है। ये नॉर्मल गेहूं का आटा है, बस थोड़ा सख्त होना चाहिए। तो ऐसे मैंने लोई पे थोड़ा सूखा आटा लगा लिया है और अब हम इसको बेलेंगे। तो ऐसे इसको बेल लिया है, इसको सिर्फ इतना ही बेलना है। और अब हम इस पे Desi Ghee लगाएंगे। घी को अच्छे से फैला दें हर तरफ। तो ऐसे घी लगाने से ये अंदर से भी क्रिस्पी क्रिस्पी सा बनता है। और अब हम इसमें अपनी स्टफिंग डाल देंगे। तो ऐसे मैंने स्टफिंग ली है और इसको ऐसे हम डाल देंगे। तो ऐसे एक पेड़े जितनी स्टफिंग हमने इसमें डालनी है और इसको ऐसे अच्छे से रैप कर लेना है और ऐसे इसको घुमाते हुए ऊपर वाला आटा आप निकाल दें और इसको अच्छे से प्रेस भी कर लें। और अब फिर से हम इस पे सूखा आटा लगाएंगे। तो ऐसे हमने इस पे सूखा आटा लगा लिया है और अब हम इसको बेलेंगे। तो ऐसे एक पराठा हमने बेल लिया है। ऐसे ही अब हम अपना दूसरा पराठा भी बेल लेते हैं, फिर इनको एक साथ ही हम सेकेंगे। तो चलिए अब हम पराठों को सेक लेते हैं। तवे को मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है और अब हम इस पे थोड़ा सा घी लगा देते हैं और इस पे पराठे को सेट करके रख देते हैं। तो ये एक तरफ से सिक चुका है और अब हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सिका है ना। और अब हम इस साइड पे घी लगा देते हैं। तो चलिए फिर से इसकी साइड हम चेंज कर देते हैं और अब मैं इस साइड भी घी लगा दूंगी। इतने पके हुए पराठे पे घी लगाने से पराठा बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी सा बनता है। ये देखिए ये फूलना भी शुरू हो गया है थोड़ा थोड़ा। ये देखिए कितना बढ़िया सिका है ना, और क्रिस्पी भी लग रहा है। बस हल्के हाथों से आप इसको प्रेस कीजिए हल्का हल्का। ये देखिए पराठा हमारा फूल भी गया है। तो ये देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट सिक भी चुका है और अब हम इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो ऐसे ही अब हम दूसरे पराठे को भी सेक लेते हैं। तो इधर भी मैंने घी लगा दिया है और अब फिर से हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं।
तो ये पराठा भी हमारा रेडी है और अब हम इसको भी निकाल लेते हैं। तो इन सर्दियों में आप इन पराठों को चाय के साथ और मक्खन के साथ सर्व करें ऐसे गर्मा गर्म, तो बहुत ही टेस्टी लगने वाले हैं ये पराठे। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और रेसिपी के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.